Narayan Narayan and hi I am Seema and आप सबका Taruna Defence Academy चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। एंड आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और होने भी चाहिए। तो हम जो है इसमें आपके जीके और जीएस के मिक्स क्वेश्चन करवाते हैं जो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल हैं। बट उससे पहले जो है आप सबकी डिमांड पे इंग्लिश और हिंदी दोनों में हम जो है वो जीके जीएस के क्वेश्चंस लेके आते हैं, क्योंकि स्टूडेंट्स की डिमांड रहती है कि इंग्लिश में लेके आओ। आ, बहुत सारे स्टूडेंट्स बोलते हैं, तो हम इंग्लिश और हिंदी दोनों में करवा रहे हैं ताकि आपको किसी किसी भी स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़े। बट उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, ठीक है। तो देखिए हम हमारा जो है वो एज यूजुअल जीके का सेक्शन स्टार्ट करते हैं। बताइए, English education was introduced in India by, Bharat में अंग्रेजी शिक्षा किसने आरंभ की थी? कर्जन ने, मेकाले ने, डलहौजी ने या बेंटिक ने? तो भारत के अंदर जो अंग्रेजी शिक्षा है वो किसने स्टार्ट की थी? वो की थी आपकी लॉर्ड मेकाले ने। किसने की थी? लॉर्ड मेकाले ने। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number second, which one of the following region is most rich in coal? निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र कोयला भंडार में सबसे अधिक समृद्ध है? बताइए, ब्रह्मपुत्र वैली है, दामोदर वैली है या महानदी घाटी है या गोदावरी घाटी है? कोयला भंडार में सबसे ज़्यादा जो है वो समृद्ध, तो वो है आपकी दामोदर घाटी, जिसको जो क्या है छोटा नागपुर जो रीजन है वो भी उसको बोला जाता है, तो दामोदर वैली के अंदर है, ठीक है। अब देखिए question number D third, which one of the following industries is known as sunrise industry? निम्नलिखित में से कौन से उद्योग को सूर्योदय उद्योग कहा जाता है? Iron and steel, cotton textile, information technology या टी एंड कॉफी। तो सूर्योदय जो उद्योग जो है वो किसको कहा जाता है? वो कहा जाता है आपका इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, सूचना प्रौद्योगिकी। अब देखिए question number four, question number four है आपका, the first Commonwealth Games in 1930 was held in which country? 1930 में प्रथम राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किस देश में किया गया था? ऑस्ट्रेलिया में, इंग्लैंड में, न्यूजीलैंड में और कनाडा में। तो जो फर्स्ट आपके कॉमनवेल्थ गेम है वो किए गए थे कनाडा के हैमिल्टन में, कनाडा के हैमिल्टन में जो है वो आयोजन किया गया था। अब question number five, the Jawaharlal Nehru award is given for. Jawaharlal Nehru जो पुरस्कार है वो किस लिए दिया जाता है? गवर्नमेंट सर्विस के लिए, सरकारी सेवा के लिए, लिटरेरी वर्क साहित्य की सेवा के लिए, इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग अंतर्राष्ट्रीय समझदारी के लिए या सोशल वर्क सामाजिक कार्य के लिए। बताइए किस लिए दिया जाता है? तो वो जो है वो दिया जाता है आपका international promotion of international understanding, अंतर्राष्ट्रीय समझदारी के लिए दिया जाता है। प्रमोशन ऑफ, इसका पूरा जो नाम है वो है प्रमोशन ऑफ इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग।
अब देखिए question number six, question number six है आपका, which of the following is called queen of the Adriatic. निम्नलिखित में से एड्रिएटिक की रानी किसे कहते हैं? वेनिस को, रोम को, फ्लैंडर्स को या लिस्बन को? किसको कहा जाता है? तो वो कहा जाता है आपको वेनिस को। वेनिस को क्वीन ऑफ द एड्रिएटिक कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए question number seven, question number seven है आपका, Zubin Mehta is associated with. Zubin Mehta किस क्षेत्र से एसोसिएटेड है, संबंधित है? लिटरेचर साहित्य से, पेंटिंग चित्रकारी से, म्यूजिक संगीत से या जर्नलिज्म पत्रकारी से। तो जुबिन मेहता जो है वो एसोसिएटेड है आपका किससा, किससे? म्यूजिक संगीत से। ये है एक Indian conductor of western classic music जो है उससे एसोसिएटेड है ये, किससे? वेस्टर्न क्लासिक म्यूजिक से, ठीक है। अब देखिए question number eight, question number eight है आपका, which dynasty dynasty was ruling in Vijayanagar empire at the time of the battle of battle of Talikota. Talikota के युद्ध के समय विजयनगर साम्राज्य में कौन से राजवंश का राजा था? बताइए उस समय कौन सा, कौन से राजवंश का राजा था? संगम का, अनी अनिरिद्धु का, तुलुवा का या सलुवा का? किसका मतलब राजा था? तो उस समय जो राजा था वो था तुलुवा वंश का राज था, ठीक है। अब देखिए question number nine, question number nine है आपका, which of the following sultans died while playing polo और चौगान। पोलो और चौगान खेलते समय निम्नलिखित में से किस सुल्तान की मृत्यु हुई? बताइए। कुतुबुद्दीन ऐबक की, बलबन की, इल्तुतमिश की या नसीरुद्दीन मोहम्मद की? तो बताइए पोलो और चौगान खेलते समय किस सुल्तान की मृत्यु हुई? तो वो हुई आपकी कुतुबुद्दीन ऐबक की। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए आपका question number ten, the famous Dilwara temple of Mount Abu sacred pilgrimage place for the. Mount Abu स्थित मशहूर दिलवाड़ा मंदिर निम्नलिखित में से किस समुदाय का पवित्र तीर्थ स्थल है? बताइए। बुद्धिस्ट का, बौद्ध का, जैन, जैन का, सिख का या पारसी का? माउंट आबू के अंदर जो दिलवाड़ा का है इसमें आगे नहीं दिया दिलवाड़ा का जैन मंदिर, तो वो वैसे ही जैन, जैनियों का होता है वो, तो उसके लिए जैन धर्म के लिए फेमस है। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number eleven, question number eleven है आपका, who among the following did Gandhi ji regards as his political guru. निम्नलिखित में से किसे गांधी जी अपना राजनीतिक गुरु मानते थे? महादेव देसाई को, दयानंद सरस्वती को, आचार्य नरेंद्र देव को या गोपाल कृष्ण गोखले को? बताइए किसको मानते थे? तो वो जो है गांधी जी अपना राजनीतिक पॉलिटिकल जो गुरु है वो गोपाल कृष्ण गोखले को मानते थे। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व ट्वेल्व है the world largest island is, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? ग्रीनलैंड, आइसलैंड, न्यू गिनिया या मेडागास्कर। बताइए विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? वो है आपका ग्रीनलैंड। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ग्रीनलैंड। अब देखिए question number thirteen, question number thirteen है आपका Pannalal Ghosh played which of the following musical instrument. पन, पन्नालाल घोष जो है वो कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? फ्लूट बजाते थे, बांसुरी, सितार बजाते थे या वायलिन बजाते थे या संतूर बजाते थे? बताइए क्या बजाते थे? तो वो बजाते थे आपके फ्लूट, बांसुरी बजाते थे। अब question number fourteen, question number fourteen है आपका Rio summit is associated with, Rio शिखर सम्मेलन का संबंध किससे है? बताइए कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, जैव विविधता पर सम्मेलन से, green house gases, green house gas से, ओजोन डिप्लीशन, ओजोन रिक्तीकरण, वेटलैंड्स, आर्द्र भूमि से। रियो शिखर सम्मेलन किससे संबंधित है? तो वो है आपका कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, जैव विविधता का सम्मेलन से। अब देखिए question number fifteen, question number fifteen है in India which city is also known as city of palaces. Bharat में किस शहर को महलों का शहर के नाम से भी जाना जाता है? बताइए जयपुर को, कोलकाता को, ग्वालियर को या उदयपुर को। तो बताइए किसको जो है वो महलों का शहर कहा जाता है? तो वो कहा जाता है आपका कोलकाता को, कोल कैलकटा को। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए आपका जीके कंप्लीट हो गया। अब हम जीएस पे चलते हैं। तो जीएस का क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन बताइए, इनर्ट गैसेस आर अक्रिय गैसें होती हैं। बताइए मिसिबल विद वाटर, जल में मिश्रणीय, नॉट स्टेबल, अस्थिर, केमिकली अनरिएक्टिव, रासायनिक रूप से अक्रियाशील, केमिकली वेरी एक्टिव, रासायनिक रूप से बहुत क्रियाशील। बताइए कैसी होती है? तो इनर्ट गैसेस जो है वो आपकी क्या होती है? केमिकली अनरिएक्टिव होती है, रासायनिक रूप से अक्रियाशील होती है। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number seventeen, question number seventeen है आपका chemical name of vinegar is, सिरके का रासायनिक नाम क्या है? एसीटोन, एसिटिक अम्ल, फार्मे फार्मेल्डिहाइड या एथेनॉल। बताइए सिरके का रासायनिक नाम क्या है? वो है आपका एसिटिक एसिड, एसिटिक अम्ल। ठीक है, अब देखिए question number eighteen, question number eighteen है आपका The suicidal bags of the cell are, निम्नलिखित में से कौन से कोशिकाओं के आत्मघाती बैग कहे जाते हैं? लाइसोसोम को, राइबोसोम्स को, डिक्टोसोम्स को या फैगोसोम्स को? किसको कोशिकाओं के आत्मघाती बैग कहे जाते हैं बताइए? तो वो कहे जाते हैं आपके लाइसोसोम को। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर 19, इसको थोड़ा स्मॉल कर लेते हैं, सिर्फ 19 को कर रहे हैं, I hope आपको समझ आ रहा होगा। In arc welding argon is used because of its arc welding में ऑर्गन का प्रयोग किया जाता है क्योंकि लो रिएक्टिविटी विद मेटल, धातु के साथ इसकी उपक्रांतिकता कम होती है। Ability to lower the melting point of the metal, इसे धातु के गलन बिंदु को कम करने की क्षमता होती है। हाई फ्लेमाबिलिटी, इसमें उच्च ज्वलनशीलता होती है। हाई कैलोफ्रिक वैल्यू, इसमें उच्च उष्मीय मान होता है। बताइए तो इसका आंसर क्या होगा आपका 19 का? इसके अंदर जो आर्क वेल्डिंग है इसके अंदर क्या होती है? Low reactivity with metal, metal की क्या होती है? लो रिएक्टिविटी होती है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 20, क्वेश्चन नंबर 20 है आपका, sea water is, sea water is saltier than rain water because, समुद्र का जल वर्षा के जल की अपेक्षा अधिक लवण वाला होता है। समुद्र का जल वर्षा के, क्यों? क्योंकि sea animals are salt producing, समुद्र के जंतु लवण उत्पन्न करते हैं। The air around the sea is saltish, समुद्र के चारों ओर हवा लवणीय होती है। Rivers wash away salts from earth और pour them into the sea, नदियाँ पृथ्वी से लवण बहा कर ले जाती हैं और समुद्र में डाल देती हैं। Sea beds have salt producing mines, समुद्र के किनारों पर लवण पैदा करने वाली खानें होती हैं। तो इसका आंसर होगा आपका river wash away salt from earth और pour them into the sea, नदियाँ पृथ्वी से लवण बहाकर ले जाती हैं और समुद्र में डाल देती हैं। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 21, 21 है आपका which of these is a dwarf planet. Dwarf planet आपका किसको कहा जाता है बताइए? नेपच्यून को, टाइटन को, एरिस को, हाइड्रा को। तो सबसे पहले एक बात सुनिए कि जो ड्वार्फ प्लेन, प्लेनेट है आपके, टोटल जो ड्वार्फ प्लेनेट है वो है 6। किनको बोला जाता है? 6 आपके ड्वार्फ प्लेनेट हैं, जैसे प्लूटो हो गया, सेरिस हो गया, मेकमेक हो गया, एरिस हो गया। तो इसके अंदर क्या है आपका, जो एरिस है उसको आपका क्या बोला जाता है? एरिस को आपको ड्वार्फ प्लेनेट बोला जाता है।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर 22, 22 है what cause the moulting of dental enamel. दांत के एनिमल का कबूर, कबूरण किस कारण से होता है? High level of chlorine in water, high level of nitrate in the water, high, high level of fluoride in the water, high levels of calcium in the water. तो दांत के एनिमल का, तो इसका आंसर क्या होगा? High levels of fluorides in the water. पानी में उच्च मात्रा में फ्लोराइड के कारण जो है वो डेंटल एनिमल, जो दांत के एनिमल है उसका कुबरण जो है वो होता है, ठीक है, मोल्टिंग होता है उसके अंदर। अब है क्वेश्चन नंबर 23, 23 है which one of the following process in responsible for the glittering of air bubble rising through water. पानी में से पैदा होने वाले बुलबुले में जो चमक होती है वह किस प्रक्रिया के कारण होती है? रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, प्रकाश के परावर्तन के कारण, रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, प्रकाश के अपवर्तन के कारण, total internal reflection of the light, प्रकाश के संपूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण, या स्कैटरिंग ऑफ लाइट, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। तो इसका आंसर होगा आपका option number C, total internal reflection of the light के कारण, प्रकाश के संपूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। अब देखिए आपका क्वेश्चन नंबर 24, 24 नंबर क्वेश्चन है आपका। देखिए, in an optical fibre the signal is transmitted, प्रकाशित फाइबर में सिग्नल कैसे प्रेषित होता है? बताइए। ऑप्टिकल फाइबर में in a straight line path, सीधी रेखा पथ में, इन ए कर्व्ड पाथ, घुमावदार पथ में, due to total internal reflection, संपूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण, या ड्यू टू रिफ्रैक्शन या अपवर्तन के कारण। ये किसमें? ऑप्टिकल फाइबर में। तो इसका आंसर क्या होगा? Due to total internal reflection, संपूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। इसका आंसर भी क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 25, देखो इस क्वेश्चन में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको इस तरह के क्वेश्चंस जो है वो चाहिए, आपको और मटेरियल चाहिए, तो तरुणा पब्लिकेशन का जो है वो आप प्ले स्टोर से जाके जल्दी से ऐप डाउनलोड कर लीजिए। आपको वहाँ पे बहुत सारा इंग्लिश, हिंदी, जीके, जीएस, आपको जिस भी सब्जेक्ट से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है उससे रिलेटेड बहुत सारा मटेरियल आपको फ्री में अवेलेबल है। तो जल्दी से जाके प्ले स्टोर से तरुणा पब्लिकेशन ऐप डाउनलोड कीजिए और अपनी जो भी प्रॉब्लम्स है उनका सॉल्यूशन देखिए। The space shuttle which took Sunita Williams beyond earth was, जिस स्पेस शटल से सुनीता विलियम्स पृथ्वी से परे गई थी उसका नाम क्या था? बताइए।
चैलेंजर, गैलीलियो, डिस्कवरी या वायेजर टू। तो स्पेस शटल से सुनीता विलियम पृथ्वी से परे गई थी, उसका नाम क्या था? Internet space internet space station. वो क्या था? With S T S one one sixteen aboard the space shuttle Discovery. वो क्या था? Space shuttle Discovery, option number C. उसका पूरा जो नाम था S T S one sixteen aboard, ठीक है। अब देखिए question number twenty six, twenty six number question है, the unit of measurement of noise is, आवाज की माप का मात्रक क्या है? डेसिबल है, डेसिबल है, हर्ट्ज है, एम्पलीफायर है या एकोस, एकोस, एकोस्टिक्स है। तो आवाज की जो माप है उसका मात्रक क्या है? वो है आपका डेसिबल। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number twenty seven, twenty seven number question है, the commonly used, the commonly used coolant in refrigerators is, refrigerator में जनरली किस शीतल, शीतलक कूलेंट का प्रयोग किया जाता है? अमोनिया का, नाइट्रोजन का, फ्रेओन का या ऑक्सीजन का, किसका यूज किया जाता है? तो उसमें जो है आपका फ्रियोन का यूज किया जाता है। किसका किया जाता है? फ्रियोन का। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number twenty eight, twenty eight number question है, the complete form of IC is electronics is, electronics में आईसी का पूर्ण रूप क्या है? आईसी एक प्रकार की ये चिप है आपकी, क्या है? तो इसको क्या बोलते हैं? Internal circuit, independent circuit, integrated circuit या इनबिल्ट सर्किट। तो इसको जो है वो बोला जाता है आपका integrated circuit. Option number C आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, इंटीग्रेटेड सर्किट। अब देखिए question number twenty nine, twenty nine number question है आपका, molten rock below the surface of the earth is called. पृथ्वी के नीचे के पिघले हुए पत्थर को क्या कहा जाता है? बोसाल्ट कहा जाता है, लोकोलिथ कहा जाता है, लावा कहा जाता है या मेग्मा कहा जाता है? तो पृथ्वी तल के नीचे के जो पिघले हुए पत्थर है उसको क्या कहा जाता है? उसको मेग्मा कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मेग्मा। अब देखिए question number thirty, question number thirty है आपका, magnesium is a constitute metal of. Magnesium निम्नलिखित में से किसका संगठक धातु है? क्लोरोफिली मॉलिक्यूल का, पर्णहरित अणु का, क्लोरोफिल, डीएनए का, माइटोकॉन्ड्रिया का या राइबोसोम का। तो मैग्नीशियम जो है वो कॉन्स्टिट्यूट है किसका है बताइए? तो इसका आंसर होगा आपका chlorophyll molecule. Option number A आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number thirty one, thirty one number question है, Which one among the following components is used as an amplifying device? निम्नलिखित में से कौन सा घटक प्रवर्धक साधन के रूप में प्रयुक्त होता है? ट्रांसफार्मर के रूप में, डायोड के रूप में, संधारित्र या ट्रांजिस्टर? बताइए किसके रूप में। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? इसका आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी, ट्रांजिस्टर। क्या होता है ये, कौन सा घटक होता है? ट्रांजिस्टर। अब देखिए question number thirty two, thirty two है, name the gas used in preparation of bleaching powder. विरंजक powder को तैयार करने में प्रयुक्त होने वाली गैस कौन सी है? ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और क्लोरीन। बताइए कौन सी जो गैस है वो कौन सी है? वो है आपकी क्लोरीन। ऑप्शन नंबर डी कौन सी है? Chlorine gas. अब देखिए question number thirty three, thirty three है आपका, the depletion in ozone layer is caused by. Ozone की परत में रिक्तीकरण किसके कारण होता है? नाइट्रस ऑक्साइड के कारण, कार्बन डाइऑक्साइड के कारण, क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण और मीथेन के कारण। तो ओजोन की परत में रिक्तीकरण जो है वो किसके कारण होता है? वो मीथेन के कारण होता है। Option number sorry nitrous oxide जो डिप्लीशन है इसमें ozone layer is caused by वो किसके कारण होता है? वो आप, आपके क्लोरो फ्लोरोकार्बन के कारण होता है। सॉरी मीथेन नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जो होगा, ठीक है, बाय मिस्टेक मीथेन बोल दिया था। अ, अब देखिए question number thirty four, thirty four number question है आपका, DOTS is a treatment given to patient suffering from. DOTS नामक इलाज किस बीमारी के लिए किया जाता है? पोलियो के लिए, एड्स के लिए, हेपेटाइटिस के लिए या ट्यूबरकुलोसिस क्षय रोग के लिए किया जाता है। तो वो जो, अ, अ, डोट्स नामक इलाज है वो आपका ट्यूबरकुलोसिस क्षय रोग के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए, अ, question number thirty five, thirty five number, the lib-, uh, the liberation of oxygen during photosynthesis is due to. प्रकाश संश्लेषण के दौरान ऑक्सीजन किस कारण विमोचित होती है? तो बताइए, हाइड्रोलिसिस ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स, कार्बोहाइड्रेट का जल अपघटन, photo, photolysis of water, water का प्रकाश अपघटन, रिडक्शन ऑफ सीओ टू, अ, की कमी या ब्रेकडाउन ऑफ क्लोरोफिल, क्लोरोफिल का टूट जाना। तो इसका आंसर क्या होगा? Photo, uh, losses of water, water का जो है वो प्रकाश अपघटन, ठीक है।
अब देखिए question number thirty six, thirty six number question है, foaming acid is produced by, foaming acid किसके द्वारा उत्पन्न होती है? वाइट दीमक के कारण, वाइट आंट के कारण, कॉकरोच तिलचट्टा के कारण, रेड आंट लाल चींटी के कारण या मॉस्क्वीटो के कारण। तो जो फॉर्मिक एसिड है वो प्रोड्यूस किया जाता है आपका रेड आंट्स लाल चींटी के कारण जो है वो प्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है। तो question number thirty seven, thirty seven number question है आपका, which one of the following forms of phosphorus is most reactive. निम्नलिखित में से फॉस्फोरस का कौन सा सबसे ज्यादा प्रतिक्रियाशील है? ब्लैक फॉस्फोरस, काला फॉस्फोरस, वाइट फॉस्फोरस, सफेद फॉस्फोरस, वॉयलेट फॉस्फोरस, बैंगनी फॉस्फोरस या रेड फॉस्फोरस। बताइए ज़्यादा जो है वो सबसे ज़्यादा प्रतिक्रियाशील कौन सा है? वो है आपका वाइट फॉस्फोरस, सफ़ेद फॉस्फोरस, ठीक है। और जैसे कि आप सबकी डिमांड पे हिंदी इंग्लिश दोनों में हम मिक्स क्वेश्चन करवा रहे हैं आपको, तो अभी उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हम जो है वो बिना टाइम वेस्ट किए हमारे क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। तो देखिए हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, Jallikattu is associated with which Indian festival. Jallikattu किस भारतीय त्यौहार से जुड़ा है? ओणम से, पोंगल से, बिहू से या हॉर्नबिल से? बताइए कौन से फेस्टिवल से जुड़ा है? तो वो है आपका ऑप्शन नंबर ओणम, पोंगल। तो जो जलीकूट है वो किस भारतीय त्यौहार से जुड़ा है? वो जुड़ा है आपका पोंगल से। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, पोंगल, ठीक है। अब देखिए next, the amount of insurance cover provided by Indian Railways for passengers at a premium of rupees one is. एक रुपए के प्रीमियम पर भारतीय रेल विभाग यात्रियों को कितनी राशि का बीमा कवर देता है? बताइए, वन लाख का, फिफ्टी थाउजेंड का, टेन लाख का या फाइव लाख का? तो एक रुपए के प्रीमियम पर कितना पर पैसेंजर फोर्टी नाइन पैसा जो है वो इंश्योरेंस के लिए देता है, तो कितना बीमा कवर करता है? वो करता है टेन लाख का। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number third, question number third है आपका, Gandhi ji Satyagraha meant an attachment to the following two elements. Gandhi ji के सत्याग्रह का निम्नलिखित में से किन्हीं दो से जुड़ाव है। नॉलेज एंड रिलीजन, ज्ञान और धर्म, ट्रुथ एंड नॉन वायलेंस, सच्चाई और अहिंसा, truth and, truth and chastity, सच्चाई और उदारता, love of motherland and hate colonial masters, मातृभूमि के प्रति प्यार और औपनिवेशिक स्वामियों के प्रति घृणा। तो गांधी जी के सत्याग्रह का किन से रिलेट करते हैं? वो ट्रुथ और नॉन वायलेंस, सच्चाई और अहिंसा, इन दोनों से उनका सत्याग्रह जो है वो रिलेट करता है। अब देखिए question number four, question number four है आपका Sunita William is a, Sunita William कौन है? एस्ट्रोनॉट, अंतरिक्ष यात्री, मिसाइल साइंटिस्ट, मिसाइल विज्ञानी, न्यूक्लियर साइंटिस्ट, नाभिकीय वैज्ञानिक, एस्ट्रो फिजिसिस्ट या, या अंतरिक्ष भौतिक विज्ञानी। बताइए सुनीता विलियम कौन है? तो वो आपकी एस्ट्रोनॉट है, अंतरिक्ष यात्री। ठीक है, अब देखिए question number five, question number five है आपका who is the writer of famous book Kabuliwala. सुप्रसिद्ध पुस्तक काबुलीवाला के लेखक कौन है? बंकिम चंद्र चटर्जी, बंकिम चंद्र चटर्जी, रविंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर, मुंशी प्रेमचंद, खान अब्दुल गफ्फार खान या खान, सॉरी ये मुंशी प्रेमचंद्र है और इसमें आ, ये ऑपोजिट दे रखा है और खान अब्दुल गफ्फार, गफ्फार खान। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? रविंद्रनाथ टैगोर जो है उन्होंने काबुली वाला जो लेखक है वो लिखा था। ठीक है, अब देखिए question number six, question number six है आपका the term bully is connected with which sport. Bully शब्द का प्रयोग निम्नलिखित में से कौन से खेल में किया जाता है? क्रिकेट में, हॉकी में, बैडमिंटन में या टेनिस में? तो बुली शब्द का जो यूज है वो आपका हॉकी में किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, हॉकी। ठीक है, अब देखिए question number seven, question number seven के अंदर आपका जो है वो क्या क्वेश्चन है, इसको थोड़ा सा स्मॉल कर लेते हैं थोड़ा, क्योंकि इसके आंसर्स थोड़े से बड़े हैं। तो देखिए Japan is called the land of the rising sun because, Japan को land of the rising sun क्यों कहा जाता है? Sun rise there as soon as it sets, सूर्योस्त होते ही सूर्योदय हो जाता है। Sun always remain in the eastern part of the sky throughout the day in the Japan, Japan में दिन भर सूर्य अवकाश में पूर्व दिशा में ही रहता है। Japan being the eastern most country in the world it has the earliest sunrise. चूँकि जापान विश्व में ऐसा देश है जो पूर्व में सबसे अंतिम छोर पर है, अतः वहाँ सूर्योदय सबसे पहले होता है। The rays of the sun get reflected from the waters of the sea and make the sunrise beautiful in Japan.
सूर्य की किरणें समुद्र के जल से अपरिवर्तित होकर जापान में सूर्योदय को अत्यधिक सुंदर बना देती हैं। तो इसका आंसर क्या होगा कि चूंकि जापान जो है वो विश्व का ऐसा देश है जो पूर्व में सबसे अंतिम छोर पे है और इसलिए वहाँ पे सूर्यास्त क्या होता है, सबसे पहले होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा इसलिए इसको land of the rising sun कहा जाता है। अब देखिए question number eight, question number eight है आपका, Who was the first Englishman to appear in the Mughal court during Jahangir reign? Jahangir के काल में मुगल दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज कौन था? पॉल कैनिंग था या कैप्टन विलियम हॉकिंस था या विलियम एडवर्ड था या रोल्फ विच था? तो कौन था आपका मुगल दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज? वो था आपका captain William Hawkins. Option number B आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number nine, question number nine है आपका, where is the Indian National Rail Museum situated? राष्ट्रीय रेल संग्रहालय कहाँ स्थित है? दिल्ली में, उत्तर प्रदेश में, पंजाब में और हिमाचल प्रदेश में। तो जो नेशनल रेल म्यूजियम जो है वो सिचुएटेड है आपका दिल्ली में। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number ten, question number ten है आपका, Who among the following Sikh gurus has laid the foundation of Amritsar? निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने अमृतसर की आधारशिला रखी थी? अमृतसर की आधारशिला जो फाउंडेशन है वो किसने? गुरु अमरदास ने, गुरु रामदास ने, गुरु अर्जुन देव ने या गुरु हरदेव ने? बताइए किसने रखी थी? तो अमृतसर की जो आधारशिला है वो आपके रखी थी गुरु रामदास ने। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, गुरु रामदास। अब देखिए question number eleven, question number eleven है आपका, देखिए अंतर्राष्ट्रीय अम्ल वर्षा सूचना केंद्र स्थापित किया जाता गया है बर्लिन में, ओस्लो में, ओसाका में या मैनचेस्टर में। तो अंतर्राष्ट्रीय अम्ल वर्षा सूचना केंद्र जो है वो आपका ओस्लो में सिचुएटेड किया गया है। अब देखिए question number twelve, question number twelve है आपका, Which place is said to be the Manchester of South India? दक्षिण भारत का मैनचेस्टर किसे कहते हैं? बताइए, कोयम्बटूर को, सलेम को, तंजावुर को या मदुरई को? तो दक्षिण भारत का मैनचेस्टर जो है वो आपका कोयम्बटूर को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number thirteen, India's first railway university will come up at, Bharat का पहला रेल विश्वविद्यालय कहाँ खुलेगा? वडोदरा गुजरात में, बेंगलुरु कर्नाटक में, हैदराबाद आंध्र प्रदेश में, लखनऊ उत्तर प्रदेश में। तो इंडिया का फर्स्ट यूनिवर्सिटी जो रेल विश्वविद्यालय है वो कहाँ खुलेगा? वो जो है वो वडोदरा गुजरात में। सबसे पहला ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब देखिए question number fourteen, the Himalayas is the example of, Himalaya पर्वत किस प्रकार के पर्वत का उदाहरण है? फोल्ड माउंटेन, परतधार पर्वत का, ब्लॉक माउंटेन्स, ब्लॉक पर्वत का, एंशिएंट माउंटेन्स, प्राचीन पर्वत का या रेजिडुअल माउंटेन्स, अपशिष्ट पर्वत का। तो हिमालय जो है वो जो है आपका एग्जाम्पल है, तो किसका है? फ्लॉड माउंटेन्स का, परतधार पर्वत का। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number fifteen, question number fifteen है आपका, the largest irrigation canal in India is, Bharat में सबसे बड़ी सिंचाई नहर बताइए कहाँ पे है? यमुना नहर है, इंदिरा गांधी नहर है, सिरहंद नहर है या अपर बाड़ी दोआब नहर है। तो लार्जेस्ट इरिगेशन कैनल तो वो कहाँ पे आपकी Indira Gandhi canal, option number B आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number sixteen, question number sixteen है आपका, at the Rio Olympics who was the flag flag bearer of the Indian Indian contingent. Rio Olympics में भारतीय दल के ध्वज वाहक कौन थे बताइए? नरसिंह यादव, अभिनव बिंद्रा, दीपा कर्माकर या सानिया मिर्जा। तो रियो ओलंपिक में भारतीय दल के जो ध्वज वाहक थे वो थे आपके option number B Abhinav Bindra, और ये कब हुआ था? 2016 के अंदर, ठीक है। अब देखिए आपका question number seventeen, question number seventeen है आपका, अब जी जीएस आती है आपकी। Blood is red in colour due to the presence of, रक्त का रंग निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण लाल होता है? साइट्रोकॉम के द्वारा, क्लोरोफिल के द्वारा, हीमोसा हीमोसायानिन के द्वारा या हीमोग्लोबिन के द्वारा। तो ब्लड जो है वो रेड होता है, वो किस कारण से होता है? वो आपका हीमोग्लोबिन प्रोटीन के कारण जो है वो रेड कलर होता है। किसके कारण? Haemoglobin protein. अब देखिए question number eighteen, question number eighteen है आपका, which one of the following events in a in a botanical garden is never directly influenced by the light. किसी वनस्पति उद्यान में निम्नलिखित में से किस पर प्रकाश का सीधा प्रभाव बिल्कुल नहीं पड़ता है? फ्लावरिंग, फूल निकलने की प्रक्रिया, फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण की, ट्रांसपायरेशन, वाष्पोत्सर्जन की, फर्टिलाइजेशन, निषेचन की। बताइए किसकी जो है वो डायरेक्ट इन्फ्लु इन्फ्लुएंस प्रभाव नहीं पड़ता है, वो नहीं पड़ता है फर्टिलाइजेशन, निषेचन की। अब देखिए question number nineteen, question number nineteen है आपका, What type of lens is used to correct vision of person suffering from myopia? निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति की दृष्टि सही करने के लिए किस प्रकार के लेंस का प्रयोग किया जाता है? कॉन्वेक्स लेंस, उत्तल लेंस, कॉन्वेक्स लेंस, अवतल लेंस, क्रॉस्ड लेंस, अल्पतम विपत्ति लेंस या से सिलेंड्रिकल लेंस, किसका यूज किया जाता है? तो इसमें किया जाता है आपका अवतल लेंस, लेंस, कॉन्वेक्स लेंस का, कॉन्केव लेंस का, सॉरी। अब देखिए question number twenty, Iodex a pain relief balm has the smell of. जो आयोडेक्स डेक्स जो पेन बाम होती है उसके अंदर जो स्मेल आती है, दर्द निवारक मरहम आयोडेक्स में किसकी उसमें स्मेल आती है? मिथाइल सिलिसिलेट की, सैलिसिलेट की, इथाइल सैलिसिलेट की, प्रोपाइल सैलिसिलेट की या ब्यूटाइल सैलिसिलेट की, किसकी स्मेल आती है? तो उसके अंदर आती है आपकी मिथाइल सैलिसिलेट की। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number twenty one, twenty one number question है, which of the following is usually not an air pollutant. निम्नलिखित में से कौन सा जनरली वायु प्रदूषक नहीं है? Hydrocarbon, sulphur dioxide, carbon dioxide, nitrous oxide. बताइए कौन सा जो है वो वायु प्रदूषक नहीं है? वो है आपका nitrous oxide. Option number D आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number twenty two, twenty two है आपका nitrification is the biological process of converting. नाइट्रीकरण किसे परिवर्तित करने की जैविक प्रक्रिया है? एन टू इंटू नाइट्रेट में, एन टू इंटू नाइट्रेट में, एन, एन टू को नाइट्रेट में, एन टू को नाइट्राइट में, और अमोनिया इंटू नाइट्राइट या अमोनिया इंटू नाइट्रेट में। बताइए किसमें चेंज करने की प्रोसेस है? ये है ammonia into nitrite. Option number C आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number twenty three, question number twenty three है आपका a landscape which is caused due to the fissure in the fissure in the earth which one side has moved down with reference to the other is known as. उन भू आकृतियों को क्या कहते हैं जो पृथ्वी में विभ्रंश के कारण बनती हैं तथा जिनके कारण एक सतह दूसरी सतह से नीचे चली जाती है? रिफ्ट वैली, विभ्रंश घाटी, U shaped valley, V shaped valley या हैंगिंग वैली। बताइए क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं आपकी rift valley. Option number A आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए आपका question number twenty four, the largest artery is in human body is. मानव शरीर में सबसे बड़ी धमनी कौन सी है? बताइए। महाधमनी है, कैपिलरी कोशिका है, वेन केव है, वेना केव या पल्मोनरी वेन। फुसफुसीय, फुफ फुसिय सीरा। बताइए कौन सी जो है वो सबसे बड़ी धमनी होती है? वो होती है आपकी महाधमनी। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number twenty five, twenty five number question है, एन यूडियोमीटर मीजर्स, यूडियोमीटर किसका मापन करता है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर वायुमंडलीय दाब का, टाइम समय का, वॉल्यूम ऑफ गैसेस गैस का आयतन, वेपर प्रेशर बताइए वाष्प दाब का, किसका जो है वो मापन करता है? तो वो करता है आपका वॉल्यूम ऑफ गैसेस, गैस का आयतन। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number twenty six, question number twenty six आपका ट्राईनाइट्रोटोल्यून का प्रयोग कहाँ किया जाता है बताइए। तो यूज टू मेल्ट मेटल, धातु को गलाने के लिए, use to fuse two metals, दो धातुओं के संलग्न के लिए, यूज्ड एज एन एब्रासिव आकर्षक के अपघर्षक के रूप में, used an as an explosive विस्फोटक के रूप में। तो किस लिए यूज किया जाता है ये, जो ये यूज किया जाता है यूज्ड एज एन एक्सप्लोसिव, विस्फोटक के रूप में इसका यूज किया जाता है। अब देखिए question number twenty seven, twenty seven number question है, even after sunset the air near the earth surface to receive heat due to, सूर्यास्त के बाद भी पृथ्वी की सतह के निकट वायु किस कारण उष्मा प्राप्त करती रहती है? आइसोलेशन सूर्यातपन के कारण, टेरेस्ट्रियल रेडिएशन स्थलीय विकिरण के कारण, कंडक्शन चालन के कारण या कन्विक्शन संवहन के कारण। तो किसके कारण जो है वो पृथ्वी जो उष्मा प्राप्त करती रहती है? टेरेस्ट्रियल रेडिएशन स्थलीय विकिरण के कारण। अब देखिए question number twenty eight, a galvanometer can be converted into a voltmeter by connecting with it a galvanometer को किसके साथ जोड़कर उसे वोल्ट मीटर बनाया जा सकता है? हाई रेसिस्टेंस इन पैरेलल समांतर उच्च प्रतिरोध, लो रेसिस्टेंस ऑन पैरेलल समांतर निम्न प्रतिरोध, हाई रेसिस्टेंस ऑन सीरीज श्रृंखला में उच्च प्रतिरोध, लो रेसिस्टेंस इन सीरीज श्रृंखला में निम्न प्रतिरोध। तो गैल्वेनोमीटर को किसके साथ जोड़कर उसे वोल्ट मीटर में बनाया जा सकता है? वो बनाया जा सकता है हाई रेसिस्टेंस ऑन सीरीज श्रृंखला में उच्च प्रतिरोध। तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number twenty nine, the beach sands of Kerala are rich in, Kerala में समुद्री तट की रेत की भरपूर मात्रा को क्या पाया जाता है? कैल्शियम, रेडियम, थोरियम या मैग्नीज। बताइए क्या पाया जाता है? तो भरपूर मात्रा में वहां पे थोरियम पाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number thirty, question number thirty है आपका, During which of the following operation conditions of an automobile carbon monoxide content in exhaust gas in is maximum? Automobile की निम्नलिखित में से किस परिचालन स्थिति में एक्सहॉस्ट गैस में कार्बन मोनोऑक्साइड का अंश अधिकतम होता है? एक्रीलेशन, त्वरण के कारण, क्यूरी राइजिंग, बताइए, सामान्य चाल के कारण, आइडल रनिंग, निष्क्रिय चालन के कारण या डी एक्रीलरेशन, वित्वरण के कारण। तो किसके कारण मैक्सिमम होती है? वो है आपकी idle running, option number C, निष्क्रिय चालन के कारण। अब देखिए question number thirty one, thirty one है आपका, siderosis is a disease caused by the inhalation of लोहमयता एक रोग है जो श्वास के साथ निम्नलिखित में से क्या अंदर लेने से होता है? तो सिलिका डस्ट, सिलिका धूल, आयरन डस्ट, लो और दूध, जिंक डस्ट, जस्त धूल, धूल और कॉल डस्ट, कोयला धूल। बताइए क्या जो है लेने से सांस में अंदर जाती है? तो वो है आपकी iron dust, option number B आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Which of the following is used, which of the following is used as an anaesthetics, anaesthetics के रूप में निम्नलिखित में से क्या प्रयोग किया जाता है? N two, N two O, S C H four या सी ओ टू। बताइए क्या जो है वो यूज किया जाता है? तो उसके लिए यूज किया जाता है N two, option number B. अब देखिए question number thirty three, clove is obtained from. Clove जो लौंग जो है वो किससे प्राप्त होता है? लौंग किससे प्राप्त होता है? रूट जड़ से, स्टीम तने से, लीव्स पत्तियों से, फ्लावर बर्ड्स फूल की कली से। किससे प्राप्त होता है? तो लौंग जो है वो फ्लावर बर्ड्स फूल की कलियों से प्राप्त होता है। अब देखिए question number thirty four, thirty four number question है, which is the heaviest metal among the following. निम्नलिखित में से कौन सी धातु सबसे भारी होती है? गोल्ड सोना, सिल्वर चांदी, आयरन लोहा, कॉपर तांबा। बताइए कौन सी जो धातु है वो सबसे भारी होती है? वो होती है आपकी गोल्ड। इनमें से गोल्ड प्लेटिनम सबसे भारी होती है। गोल्ड जो है यहाँ पे आपके जो दे रखे हैं इसमें गोल्ड सबसे भारी होती है। Question number thirty five, thirty five number question है आपका, which of the following uses the spawn mechanism to duplicate itself. इनमें से कौन स्वयं को डुप्लीकेट करने के लिए स्पान मैकेनिज्म अपनाता है? Trojan horse, worm, keystroke logger या लॉजिक बॉम्ब। कौन जो है डुप्लीकेट करने के लिए स्पॉन मैकेनिज्म यूज करता है? तो वो यूज करता है आपका वर्म, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए question number thirty six.
थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, Sun appears red in colour at sunrise and sunset due to. सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य का रंग लाल क्यों दिखाई देता है? बताइए। The fact that sun emits only red colour at that time, क्योंकि उस समय सूर्य केवल लाल रंग उत्सर्जित करता है। Red light having longer wavelength scatters away, लाल प्रकाश का तरंग दैर्ध्य अधिक होने के कारण प्रकीर्णन अधिक होता है। The sun comes out of the mountain, सूर्य पर्वतों में से निकलता है। That all other colour scatter away except red, लाल को छोड़कर अन्य सभी रंग प्रकीर्णित हो जाते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा कि that all other colour scatter away except red, लाल को छोड़कर अन्य सभी रंग प्रकीर्णित हो जाते हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर हो जाएगा इसमें। अब देखिए question number thirty seven, thirty seven number question है, what is the main purpose of white blood corpuscles. रक्त में श्वेत कणों का मुख्य प्रयोजन क्या है? टू कैरी न्यूट्रिएंट्स, पोषक तत्व ले जाना, टू कॉम्बैट इन्फेक्शन, संक्रमण से संघर्ष करना, टू कैरी ऑक्सीजन, ऑक्सीजन ले जाना, टू गिव स्ट्रेंथ, शक्ति प्रदान करना। तो रक्त में श्वेत कणों का जो मुख्य प्रयोजन है वो क्या है? वो है आपका टू कॉम्बैट इन्फेक्शन, संक्रमण से संघर्ष करना। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number thirty eight, thirty eight है, the layer where the decrease in temperature with increasing altitude is totally absent is. वह परत जहाँ ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ तापमान में बिल्कुल कमी नहीं होती है। बताइए किसमें कमी नहीं होती है? ट्रोपोस्फियर क्षोभ मंडल में, लोनोस्फीयर आयन मंडल में, स्ट्रेटोस्फीयर समताप मंडल में या मेसोस्फीयर मध्य मंडल में। तो तापमान में कभी भी जो है वो कमी नहीं आती है बिल्कुल भी, वो किसमें? ऑप्शन नंबर सी स्ट्रेटोस्फीयर समताप मंडल। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन और आज का आपका लास्ट क्वेश्चन देखिए, at hill at hill station the boiling point of water will be. पर्वतीय क्षेत्रों में जल का क्वथनांक क्या है? Same at as at sea level, वही जो समुद्र तल पर होता है, less than that at sea level, जितना समुद्र तल पर होता है उससे कम, more than that sea level, sea level समुद्र तल पर होता है उससे ज़्यादा, या equal to the melting point of ice, बर्फ के गलनांक के बराबर। तो पर्वतीय क्षेत्रों में जल का क्वथनांक क्या होता है? वो होता है आपका less than that at sea, जितना समुद्र तल में होता है उससे कम। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, I hope आपके लिए ये सब क्लासेज जो है वो बेनिफिशियल होगी। तो आप क्लास को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ठीक है, हम कल फिर मिलेंगे आपके साथ एक नई क्लास के साथ। बाय।